नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं बचे हुए कपड़े से बहुत ही प्यारा सा छोटा सा Purse बना रही हूँ। बैग बनाने के बाद, सूट या ब्लाउज़ बनाने के बाद अगर आपके पास भी कपड़े का छोटा पीस बचा हुआ है तो उससे इस बैग को आसानी से बना सकते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि इसका शेप और साइज़ कितना परफेक्ट है, कलर भी बहुत प्यारा है, इसका जो प्रिंट है ये भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। दिखने में ये जितना सुंदर है बनाने में उतना ही ज़्यादा आसान है। सामने की तरफ एक पॉकेट है, इसके अलावा देखिए बैग अंदर भी ना पूरी फिनिशिंग के साथ बनी हुई है और एक बड़ा सा पॉकेट बैग में अंदर की तरफ भी है, जिससे कि आप चीज़ों को अलग-अलग करके रख सकते हैं। बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान बैग है, तो आप भी इस तरह का बैग ज़रूर बनाएं। तो आइए देखते हैं कैसे बनता है ये बैग। बैग बनने बनाने के लिए सबसे पहले हमें उसको क्विल्ट करना होता है। तो क्विल्टिंग के लिए हमें चाहिए होगा अस्तर। अस्तर के लिए आप कोई भी नया पुराना कपड़ा ले सकते हैं। इसके अलावा अस्तर के अलावा हमें चाहिए होगा फोम। अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप उसकी जगह जो कैरी बैग आता है या फिर आटा चावल की जो बोरी आती है उसको ले सकते हैं। और फिर मेन फैब्रिक, तीनों को मिला के इस तरह से सिल लेना है। तो इसे क्विल्टिंग कहते हैं। तो इस तरह से क्विल्टिंग हो चुकी है। अब इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो इसकी जो दोनों की जो लंबाई है ना वो ग्यारह इंच है और दोनों की जो चौड़ाई है वो है साढ़े आठ inch. Eleven by eight point five inch का ये दो पीस है। अब कोई भी एक पीस लेंगे और यहाँ पर कोने में देखिए, कोने में एक इंच पे निशान मैंने लगा लिया है, ठीक है। एक इंच पे कोने में निशान लगाया है। उसके बाद दोनों साइड से दो दो इंच पे निशान लगाया है। अब यहाँ से भी दो इंच और दूसरी साइड से भी दो इंच पे निशान लग गया है। अब तीनों को इस तरह से मिलाते हुए हल्का सा गोलाई दे देंगे, ठीक है। अब इसको कट करना है। तो एक साइड जैसे ये कट किया है हमने, वैसे ही दूसरी तरफ भी ऐसे देखिए जो लंबाई वाला भाग है उसमें इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर नीचे की तरफ दूसरी साइड भी इसी तरह से कट करना है। अब जो दूसरा वाला पीस है उसको भी हमें इसी शेप में कट करना है। तो क्या करेंगे, उसको नीचे रखेंगे और ये जो जिसको हमने कट किया है उसको ऊपर रखेंगे और फिर जो दूसरा पीस है उसको भी इसके बराबर दोनों तरफ से कट कर लेंगे। तो इस तरह से दोनों की कटिंग हो चुकी है। अब दोनों में से ना कोई सा भी एक पीस लेंगे जिसमें कि हमें सामने की तरफ पॉकेट बनाना है। पॉकेट बनाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर की तरफ ऐसे देखिए ऊपर दो इंच पे निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए दो इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब इसको कट करना है। अब कट करने के बाद यहाँ पर जिप को लगाना है। तो देखिए पॉकेट के ऊपर जिप को ऐसे उल्टा रख के सिल लेना है। उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। अब जो दूसरा भाग हमने कट किया है कपड़े का उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाकर सिलना है।
अब इसको भी ऊपर की तरफ करके और यहाँ पर भी प्रेस स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये जिप लग गया है। उसके बाद इसी के बराबर का हमें प्लेन कपड़ा लेना है जिससे कि हमें पॉकेट बनाना है। तो दोनों को मिला के पूरा चारों साइड से इसको सिल लेंगे। तो इस तरह से ये जो पॉकेट है सामने वाला बनकर रेडी हो जाएगा। अब साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट लेंगे। तो ये सामने वाला तो पॉकेट बन के तैयार हो गया है। इसके बाद जो दूसरा वाला पीस है उसको लेना है और उसमें हमें अंदर की तरफ पॉकेट बनाना है। अब इसके लिए भी एक प्लेन कपड़ा इसी के बराबर का हमें चाहिए और इसमें हम जिप लगा लेंगे। इसको भी देखिए इसी के बराबर का हमें जिप लेना है और ऊपर से ये दो इंच पे निशान इसमें भी लगा लेंगे। तो ये दो इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब इसको कट करना है और कट करने के बाद सेम जैसे कि हमने सामने वाले पॉकेट के लिए जिप को लगाया था ना, वैसे ही इसमें भी लगाना है। लेकिन इसमें क्या है कि अस्तर है ना, उसमें जिप को लगाना है। तो कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के सील लिया था मैंने। अब जिप को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच कर लिया है। अब जो दूसरा भाग हमने कट किया है कपड़े का, उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाकर सिलना है। अब यहाँ पर भी एक बार देखिए जिप को सीधा करके सिलाई कर लेनी है। अब दोनों को मिला के ऐसे देखिए सीधा रखते हुए और पूरा इसको सिल लेंगे। तो इस तरह से ये अंदर वाला पॉकेट भी बन गया है। अब जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेते हैं। तो ये दोनों पॉकेट बनकर रेडी हो चुका है। इसके बाद इसमें हमें जो बेल्ट है उसको लगाना है। तो ये दो पीस बेल्ट मैंने लिया है। लंबाई है पंद्रह इंच और चौड़ाई है तीन इंच। तो यहाँ देखिए देखिए पंद्रह इंच लंबाई और चौड़ाई तीन इंच है। अब इसको क्या करना है कि दोनों किनारे से ऐसे मोड़ लेना है। उसके बाद बीच से फिर मोड़ के और सी लेना है। बस ऐसे ही दोनों जो बेल्ट है दोनों को सिलकर तैयार कर लेंगे। तो ये दोनों बेल्ट रेडी हो चुका है। इसके बाद इसे हमें बैग में लगाना है। तो बैग को बीच से फोल्ड करेंगे और ऊपर की तरफ सेंटर में निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर सेंटर में निशान जो हमने लगाया है उसके बगल में दोनों तरफ तीन इंच पे निशान लगा लेना है। दोनों पीसेस में एक बराबर ऐसे रख के तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। अब जो ये निशान हमने लगाया है यहीं पर बेल्ट को रखना है और सिल लेना है। इसी तरह से दोनों में बेल्ट को लगा लेंगे।
अभी दोनों में बेल्ट लग गया है, इसके बाद जिप को लगाना है। तो जिप को देखिए दोनों भाग अलग कर लेंगे और फिर बैग के ऊपर उल्टा रख के सिल लेना है। दोनों पीसेस को ऐसे देखिए उल्टा रखते हुए सिलना है। उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ सीधा करेंगे और जो बेल्ट है ना उसको भी ऊपर की तरफ करते हुए तब यहाँ पर हमें प्रेस स्टिच करना है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो बेल्ट है ना उसको भी ऊपर की तरफ करके तब इस पर हम सिलाई करेंगे। इसी तरह से दूसरा जो जिप का भाग है उसको दूसरा वाला जो बैग का पीस है उसमें लगाना है। तो अब ये दोनों में जिप लग गया है। अब इसमें हमें रनर को डालना है। तो यहाँ पर दो रनर मैं डाल रही हूँ क्योंकि दो रनर जब हम डालते हैं ना ऊपर की तरफ तो दोनों कोने से फिनिशिंग अच्छी आती है। तो ये दोनों बेल्ट को देखिए एक साथ बराबर ऐसे मिलाते हुए तब उसके बाद इसमें हम रनर को डालेंगे। अब ये एक रनर डालने के बाद इसको क्या करना है कि दूसरे किनारे तक लाना है, फिर वहाँ से हम दूसरा रनर डालेंगे। तो इस तरह से दोनों रनर मैंने डाल लिया है। अब क्या करना है, साइड से जो भी एक्स्ट्रा ये जिप वगैरह कपड़े हैं बढ़े घटे हैं सबको काट के बराबर कर लेंगे। अब उसके बाद नीचे का जो बेस है उसको रेडी करना है। तो ये एक पीस मैंने पहले से ही क्विल्ट करके रखा है, अस्तर फोम लगा लिया है इसमें भी। अब इसका नाप देख लेते हैं। तो लंबाई है इसकी चौदह इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है तीन इंच। फोर्टीन बाई थ्री का ये एक पीस है। अब क्या करना है, ऊपर की तरफ दो इंच पे निशान लगा लेना है दोनों साइड। तो यहाँ पर ये देखिए दो दो इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। उसके बाद अब इसको बीच से फोल्ड करके और सेंटर में निशान लगा लेना है। अब इस तरह से इसमें हमें देखिए इस तरह से तिरछा इसको मिला लेना है। अब इसी शेप में इसको हम कट करेंगे। ऐसे ही दूसरी साइड भी हमें कट करना है तो इसको बीच से फोल्ड करेंगे और फिर दूसरी साइड भी ऐसे ही बराबर कट कर लेंगे। इस तरह से हमें इसको ट्रायंगल बना लेना है। अब इसको हमें बैग में नीचे की तरफ लगाना है। तो इसको देखिए बीच से फोल्ड करके आप सेंटर में निशान लगा लें जिससे कि दोनों तरफ एकदम बराबर रहे। अब इसमें सेंटर में निशान लगा लिया है। ऐसे ही हमें बैग जो है ना उसमें भी दोनों तरफ ऐसे बीच से फोल्ड करके नीचे की तरफ सेंटर में निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर देखिए सेंटर में ये निशान लग गया है। अब जो सेंटर में हमने निशान लगाया है दोनों को ऐसे मिलाते हुए और फिर दोनों तरफ बराबर सिलेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पिन वगैरह लगा के उसके बाद सिलें, लेकिन मैं यहाँ पर देखिए बीच से सिलना शुरू कर रही हूँ ताकि दोनों तरफ बराबर रहे।
और फिर दूसरी साइड भी सिल लेते हैं। तो ऐसे जब सिलेंगे ना तो दोनों तरफ एकदम बराबर ये आएगा। अब दूसरा वाला जो बैक का भाग है उसको पलट के ऐसे देखिए सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसको भी सिल लेना है। तो अब इसको सिलने के बाद क्या करना है कि ये देखिए सिल गया ना, अब ये ऊपर की तरफ जो थोड़ा सा ये छूटा हुआ है इसको ऐसे बराबर रखेंगे और यहाँ पर देखिए इस तरह से मिलाते हुए यहाँ तक सिल लेना है। इसको भी यहाँ से और यहाँ तक, तो कोने पे अच्छे से सिलाई कर लीजिएगा ताकि ये मतलब छूटे ना, खुले ना। तो अब ये सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके बाद इसमें पाइपिंग करना है। लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लिया है, ऊपर की तरफ देखिए ऐसे एक बार मोड़ते हुए और पूरा जहाँ पर ये सिलाई है ना इसको ऐसे घुमाते हुए पूरा इसको मैंने सिल लिया है। फिर ऊपर भी मोड़ के उसके बाद इसको देखिए दूसरी तरफ पलट कर डबल फोल्ड करके सिल लेना है। तो ये बाकी का जो जगह है इसमें भी बिल्कुल इसी तरह से पाइपिंग कर लें। तो यहाँ पर ये देखिए पूरा ये पाइपिंग मैंने कंप्लीट कर लिया है, बैग एकदम से बन चुका है, तैयार है बैग। अब इसको सीधा करके देख लेते हैं। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा ये बैग बनकर तैयार हुआ है। आप भी ज़रूर बनाना, बहुत ही आसान है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.